उठो जागो अगर तुम्हें Bihar Police में भर्ती होना है, क्योंकि बिहार में कांस्टेबल बनने की राह इतनी आसान नहीं जितनी तुम सोच रहे हो। अगर चाहिए वर्दी तो तुम्हें चीते की तरह दौड़ना होगा, अगर चाहिए वर्दी तो तुम्हें कंगारू की तरह कूदना होगा, अगर चाहिए वर्दी तो तुम्हें एक योद्धा की तरह गोला दागना होगा। अपने सपनों के लिए, माँ-बाप और अपनों के लिए तुम्हें तपना होगा, तुम्हें सूरज की तरह जलना होगा। तुम क्यों चिंता करते हो परीक्षा की, जब SSC MAKER ने जिम्मेदारी ली है तुम्हारी शिक्षा की। Bihar Police की सबसे जबरदस्त तैयारी कराने के लिए SSC MAKER लेकर आया है महावीर बैच, जो देता है आपको Bihar Police में 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का महावीर बैच और करें अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए आप SSC MAKER app Download करें और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। और आज हम डिस्कस करेंगे आपका Bihar Police के लिए प्रैक्टिस सेट, जो कि आपका एक सीरीज चल रही है आपका जो एग्ज़ाम है उसको देखते हुए। तो सभी बच्चों को ध्यान से जो है पूरा ये देखना है कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, कौन-कौन से टॉपिक हैं जो मुझे अभी तैयार करने हैं, या अपनी आप कमजोरी को देखिएगा, है ना। आपको लगता है कि भाई यहाँ से क्वेश्चन आ सकते थे और शायद मैं पढ़ लेता तो मैं एक दो क्वेश्चंस और भी एक्स्ट्रा कर सकता था, तो इस तरह की चीज़ें आपके दिमाग में ना रहे, इसलिए आपका ये प्रैक्टिस सेट वहाँ पर चलाया जा रहा है। तो ये आपका जो क्लास है ये पेट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पेट का जो एग्ज़ाम है ये 28 और 29 अक्टूबर में होना है, आप जानते हैं। तो ये आपका एग्ज़ाम जो है उसको टारगेट करके भी ये आपकी क्लासेस चलती हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं, कहाँ से क्वेश्चंस वो पूछता है, किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछता है। चलिएगा क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे, गुप्त काल से संबंधित क्वेश्चन नंबर वन है। गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए, है ना। जो शासक हुए हैं विभिन्न समय पर उन्होंने अलग-अलग सिक्कों को क्या किया है, अलग-अलग सिक्कों को चलाया। किसी ने स्वर्ण सिक्के चलाए, किसी ने तांबे के सिक्के चलाए, किसी ने सिल्वर के, किसी ने अपना जो कहते हैं मिश्र धातु यानी कि जो मिक्स करके धातु को एलॉयज को सिक्के चलवाए। तो इनके बारे में आपको यहाँ पर समझना है।
तो गुप्त काल के बारे में हम बात कर रहे हैं कि सर्वाधिक जो सिक्के चले गुप्त काल में, ये किस धातु के चले हैं? तो ये चले हैं सोने के, है ना, स्वर्ण जिसको हम कहते हैं स्वर्ण। और यहाँ पर जो स्वर्ण है ना, यहाँ पर जो धातु थी या फिर आप कह सकते हैं यहाँ की जो मुद्रा थी उसको दिनार कहा जाता था। क्या कहते थे? तो हम दिनार कहते थे। हम गुप्त काल की बात कर रहे हैं, ध्यान रखना इस चीज़ को। अगर मैं सबसे पहले बात करूं कि सबसे पहले जो धातु थी किस धातु का प्रयोग किया गया था, आपसे पूछा जा सकता है भाई किस धातु का प्रयोग किया गया था। तो सबसे पहले अगर सभ्यता में हम बात करते हैं, है ना, सभ्यता को लेकर हम बात करें तो सभ्यता में सिंधु घाटी सभ्यता को हम कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर कांस्य जो धातु है उसका प्रयोग किया गया। किसका? कांस्य धातु का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा वहाँ पर? कांस्य धातु यहाँ पर हो जाएगा, इसलिए इसको कांस्य युगीन सभ्यता भी हम कहते हैं। इसके बाद तांबे का यूज हुआ था, आपने देखा भी होगा, है ना, तांबे का यूज हुआ है, फिर लोहे का यूज किया गया, लोहे का, फिर स्वर्ण का यूज किया गया। तो ये समय समय पर चीज़ें परिवर्तित होती रही हैं, जैसे जैसे हम आ, एक तरीका से ज्ञान की ओर बढ़े हैं, है ना। ज्ञान का मतलब ये है कि हम अपनी जो सभ्यता है उसको देखें, अपने इतिहास को अगर हम देखें तो उसमें किस प्रकार से चीज़ें समय समय पर बदली, है ना। तो उसको ध्यान में रखते हुए जो शासक थे उन्होंने अपने अनुसार अपने सिक्कों को ढलवाया व अपनी मुद्रा के रूप में उसका प्रचलन करवाया था। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा, यानी कि ये स्वर्ण थे, है ना, सोने के धातु के सिक्के यहाँ पर चलवाए गए थे। चलिए, निम्न में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया है? तो गुलाम वंश है, गोरी वंश है, खिलजी वंश है या फिर आपका सैयद वंश है। आप सभी अच्छी तरीका से जानते हैं कि इनमें से गुलाम वंश ने भी दिल्ली पर शासक किया है, सैयद वंश ने भी दिल्ली पर शासक किया, खिलजी वंश ने भी दिल्ली पर शासक किया, लेकिन गोरी वंश ने दिल्ली पर शासक नहीं किया है, है ना। गोरी वंश ने दिल्ली पर शासक नहीं किया, शासन नहीं किया। Who among the following did not rule the Sultanate of Delhi? तो दिल्ली पर शासक किसके द्वारा नहीं किया गया? ये नहीं किया गया है गोरी वंश के द्वारा, है ना। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? The founder of the Brahmo Samaj was, तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती थे, ईश्वरचंद विद्यासागर थे, राजा राम मोहन रॉय थे या फिर स्वामी विवेकानंद थे। ध्यान रखिएगा जो ब्रह्म समाज था इसके संस्थापक थे डॉक्टर सॉरी राजा राम मोहन रॉय। 1828 में उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, है ना। ब्रह्म समाज की इन्होंने वेदांत कॉलेज की भी स्थापना की थी। आपसे पूछा जा सकता है कि भाई वेदांत कॉलेज जो था इसकी स्थाप संस्थापक कौन थे, ये आपसे पूछा जा सकता है। या फिर आप ध्यान रखिएगा इसके अलावा और क्या आपको ध्यान रखना है, इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर, है ना, और क्या पूछा जा सकता है, आपसे पूछा जा सकता है।
कि सती प्रथा का अंत करने में किसने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो इन्होंने सती प्रथा को अंत करने में, सती प्रथा का अंत करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है, ध्यान रखिएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती की अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने आर्य समाज की स्थापना की है। किसकी? आर्य समाज की इन्होंने स्थापना की है, ध्यान रखिएगा 1875 में, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। इन्होंने ही सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक लिखी है। कौन सी? सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक इन्होंने लिखी है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है, इन्होंने ही कहा था वेदों की ओर लोटो। किसकी ओर? वेदों की ओर लोटो। ये नारा किसने दिया? ये भी स्वामी दयानंद सरस्वती ने ही दिया था, ठीक है ना। ईश्वरचंद विद्यासागर ये विधवा पुनर्विवाह से संबंधित है। किससे? विधवा पुनर्विवाह, विधवा पुनर्विवाह से संबंधित है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, से संबंधित है। इसी प्रकार से स्वामी विवेकानंद के बारे में आपको जानना है। 1893 में इन्होंने कहाँ पर? शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था। कहाँ पर? शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन जो हुआ, क्या हुआ? विश्व धर्म सम्मेलन जो हुआ उसमें इन्होंने भाग लिया है, उसमें इन्होंने भाग लिया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर हो जाएगा ब्रह्म समाज के संस्थापक के रूप में हम राजा राम मोहन रॉय को जानते हैं, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए कि मंगल पांडे ने अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली कहाँ पर चलाई? बैरकपुर में, मेरठ में, कानपुर में या फिर झांसी में? Mangal Pandey fired the first shoot of the rebellion of 1857। तो 1857 की जो पहली मंगल पांडे के द्वारा गोली चलाई गई थी ये कहाँ पर चलाई गई थी? ये बैरकपुर, पश्चिम बंगाल या वेस्ट बंगाल में इसको चलाया गया था। ऑप्शन आपका फोर का ए सही हो जाएगा, है ना। यहीं से अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का हम शुरुआत मानते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पर झांसी से, झांसी से कौन नेतृत्व कर रहा था? तो झांसी से आपने नाम सुना होगा रानी लक्ष्मीबाई का। किसका? रानी लक्ष्मीबाई का। लक्ष्मीबाई का आपने नाम सुना होगा। यहीं पर अगर कानपुर की हम बात करते हैं तो आपने तात्या टोपे का नाम सुना होगा। तात्या टोपे यहाँ पर क्या थे? यहाँ पर नाना साहेब के नेतृत्व में लड़ रहे थे। किसके? नाना साहेब के। ध्यान से सुनिएगा इस चीज़ को, क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। आपको बताना है कि मेरठ का जो विद्रोह था ये किसके नेतृत्व में था? मेरठ से जो क्रांति की शुरुआत हुई ये किसके नेतृत्व में शुरुआत हुई थी? वहीं पर दिल्ली की अगर हम बात करते हैं तो दिल्ली में बहादुर शाह थे, है ना। कौन थे? बहादुर शाह।
बहादुर शाह। वहीं पर अगर हम बात करते हैं बिहार से, तो बिहार से थे जगदीश कुंवर। कौन थे? जगदीश कुंवर व अमर सिंह। जगदीश कुंवर सिंह व अमर सिंह व अमर सिंह, ध्यान रखिएगा, इन दोनों को आपको याद रखना होगा। हम बात कर रहे हैं मंगल पांडे अट्ठारह सौ सत्तावन का जो रिलेवन हुआ, रिलायबन हुआ, क्रांति हुई, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, संविधान के निर्माताओं के मनोभाव और प्रतिबिंब होते हैं, है ना, प्रतिबिंबित होते हैं, कहाँ पर प्रतिबिंबित होते हैं ये आपको देखना है। चलिएगा भाई, तो संविधान के निर्माताओं के मनोभाव जो हमें देखने को मिलते हैं ये उनके उद्देश्य प्रस्ताव में देखने को मिलते हैं, है ना, उद्देश्य प्रस्ताव में देखने को मिलते हैं, ध्यान रखिएगा। प्रस्तावना को लेकर अगर हम बात करते हैं प्रस्तावना या उद्देश्य प्रस्ताव की, ध्यान से सुनिएगा, तो आपको ध्यान होगा तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस वाली जो घटना है, है ना, इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू, पीटी नेहरू, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने संविधान सभा से पहले, या आप कह सकते हैं कि संविधान सभा के सम्मुख एक उद्देश्य प्रस्ताव ये लेकर आए थे, है ना। क्या लेके आए थे? उद्देश्य प्रस्ताव ये लेकर आए थे, जिसको संविधान सभा के द्वारा बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार कर लिया गया था, है ना। कब? बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार किया गया और बाद में चलकर ये ही प्रस्तावना कहलाया था। क्या कहलाया था? प्रस्तावना कहलाया था। अगर आपसे दो क्वेश्चन यहाँ से पूछ ले, आपसे पहला क्वेश्चन बनेगा कि जो प्रस्तावना है, है ना, ये जो हमारी प्रियम्बल है, इसका आधार क्या रहा? पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा। सेकंड इसका आपसे पूछा जाएगा इसकी जो भाषा का यूज है या इसका ओवरऑल थिंक जो हमने विचार लिया ये किस संविधान से हमने लिया, और इसमें भी आपसे पूछा जाएगा कि इसकी में जो भाषा का यूज किया गया ये किस भाषा का या कहाँ से इस भाषा को हमने लिया है। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर आधार जो इसका बना ये उन्नीस सौ छियालीस का उद्देश्य प्रस्ताव इसका आधार बना है, उद्देश्य प्रस्ताव इसका आधार बना है, ध्यान रखेंगे। जबकि अगर भाषा की हम बात करते हैं तो भाषा जो है हम भारत के लोग, कौन सी भाषा है? हम भारत के लोग। ये कहाँ से हमने ली है? ये हमने ली है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से इसको लिया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है ना, कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से इसको लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार अभी भारतीय संविधान द्वारा एक मौलिक अधिकार के रूप में नहीं दिया गया? चलिए, तो अधिकारों को लेकर क्वेश्चंस आते हैं भाई, आपको एक बार फिर मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा अधिकारों से किस प्रकार के क्वेश्चंस बनेंगे। हालांकि इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, लेकिन क्वेश्चन कैसे बनेगा कि आपका जो मूल अधिकार है जिनको हम फंडामेंटल राइट्स कहते हैं, इनका जिक्र कहाँ पर किया गया है? तो आपने भाग तीन ज़रूर पढ़ा होगा। कौन सा? भाग तीन का आपने ज़रूर पढ़ा होगा, भाग तीन में इसका वर्णन है। अगर अनुच्छेद आपसे पूछ लिया जाए कि भाई किस अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया, तो 12 से लेकर 35 यानी कि 35 तक इसका उल्लेख है। सेकंड यहाँ पर और क्या क्वेश्चन बनेगा, सेकंड यहाँ पर बनेगा कहाँ से इसको लिया गया, तो अमेरिका के संविधान से इनको लिया गया है। चौथा क्वेश्चन आपका क्या बनेगा, चौथा क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर छः प्रकार के मूल अधिकार हैं। कितने? छः प्रकार के मूल अधिकार हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये छः कौन कौन से हैं ये आपसे बात पूछी जा सकती है। जैसे समता का अधिकार, समता का अधिकार आपने पढ़ा होगा, है ना, समता का अधिकार। इसके बाद आपका आ जाएगा शोषण के विरुद्ध, सॉरी स्वतंत्रता का अधिकार। किसका? स्वतंत्रता का अधिकार। के बाद है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार आपसे पूछा जाएगा, विरुद्ध अधिकार। के बाद आपका आ जाएगा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। इसका धर्म की या धार्मिक स्वतंत्रता जिसको हम कहते हैं, धार्मिक स्वतंत्रता। के बाद आ जाएगा आपका अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक या जिनको हम कहते हैं शैक्षणिक अधिकार, है ना, शिक्षा व संस्कृति को लेकर शैक्षणिक अधिकार, है ना, एक दो तीन चार पाँच। और आपका क्या हो जाएगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, उपचारों का अधिकार इसको कहा जाता है भाई, संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसको हम कहते हैं। तो ये छह प्रकार के हैं। इसमें आपका संपत्ति का अधिकार जिसको राइट टू प्रॉपर्टी कहा जाता है, ये पहले मूल अधिकार हुआ करता था, लेकिन इसको 300 ए में अब लीगल राइट्स बना दिया है। क्या कर दिया है? लीगल राइट्स इसको कहा जाता है, इसको अब वैधानिक अधिकार कहा जाता है, जिसका जिक्र आपको ध्यान है चवालीसवें कॉन्स्टिट्यूशन 1978 में इसको संपत्ति के अधिकार में शामिल कर लिया गया था। ठीक है ना, तो ऑप्शन सिक्स का क्या हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। चलिए, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किया गया है? तो सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की जो परिभाषा है या इसको कहाँ पर सुनिश्चित करने के लिए प्रावधान किया गया, आपातकाल स्थिति के प्रावधान में, केंद्र राज्य संबंध में, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में, या फिर इनमें से कोई नहीं। In which of the following part of the Indian constitution social and economical democracy has be ensured, कहाँ पर इसको इंश्योर्ड किया गया है? तो आपने डीपीएसपी ज़रूर पढ़ा होगा, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जिनको हम डीपीएसपी कहते हैं, है ना, आयरलैंड के संविधान से इनको लिया गया। कहाँ से? आयरलैंड के संविधान से 36 से इक्यावन तक इनका वर्णन है। और आपको ध्यान रखना है भाग चार में इनका वर्णन किया गया है, ये वाद योग्य नहीं है, है ना। ये कैसे हैं? ये वाद योग्य नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है। वहीं पर एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि हमारी जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है? तो सामाजिक न्याय की बात वहाँ पर की गई है, आर्थिक न्याय की वहाँ पर बात की गई है, है ना, और राजनैतिक न्याय की बात की गई है। कैसी? राजनैतिक न्याय की बात की गई है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है, धार्मिक न्याय की बात का वर्णन कहाँ पर है? तो धार्मिक न्याय की बात का वर्णन कहीं पर भी नहीं किया गया प्रस्तावना में। केवल हमें स्वतंत्रताएं दी गई हैं, केवल हमें स्वतंत्रताएं दी गई हैं, ना कि न्याय की बात की गई। तो इन दोनों में क्वेश्चंस में अंतर हो सकता है भाई, कभी आपको कंफ्यूज कर दे। तो इस अंतर को आपको देखना है कि वो अंतर कहाँ से है, कैसे है, न्याय क्या होता है, है ना, वो चीज़ें आप देखेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है भाई, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो हम बनाते हैं वो किस देश के साथ नहीं है, है ना। क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर आपका क्या हो जाएगा? एट। अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश से नहीं हमारी लगती? तो श्रीलंका। श्रीलंका से हम जलीय सीमा बनाते हैं। कैसी? जलीय सीमा बनाते हैं भाई, इससे स्थलीय सीमा नहीं लगती है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। जबकि सबसे लंबी जो हमारी सीमा रेखा है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर, ये किसके साथ में है? ये बांग्लादेश के साथ में है। किसके? बांग्लादेश के। इसके अलावा और भी हमारे जैसे पाकिस्तान हो गया है ना, पाकिस्तान के साथ में हम सीमा बनाते हैं, चाइना के साथ में बनाते हैं, सात कंट्रीज़ हैं टोटल। भूटान के साथ में हम बनाते हैं, नेपाल के साथ में हम बनाते हैं, म्यांमार के साथ हम सीमा बनाते हैं। भाई कितने हो गए? एक दो तीन चार पाँच। और अफ़गानिस्तान, अफ़गानिस्तान के साथ में हम सीमा बनाते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और क्या बचा इसमें? आपका बांग्लादेश है ना, बांग्लादेश के साथ में हम सीमा बनाते हैं। अगर टोटल स्थलीय सीमा की हम बात करें, टोटल लैंड एरिया की अगर हम बात करते हैं, लैंड एरिया, तो ये सात कंट्री है भाई। जबकि अगर हम बात करें टोटल की, है ना, जिसमें आपके जलीय और स्थलीय दोनों आ जाएंगे, तो इसमें श्रीलंका और मालदीव को शामिल करके टोटल संख्या हो जाएगी नौ। कितनी हो जाएगी? नौ। और सबसे ज़्यादा किसके साथ है? सबसे ज़्यादा जो सीमा रेखा बनती है वो बनती है आ, किसके साथ में? बांग्लादेश के साथ में। दीव एक है, दमन से हटकर, गोवा से हटकर, गुजरात से हटकर या फिर महाराष्ट्र से हटकर। Question number nine, very important question, और इसका आंसर सभी बच्चे आपको होमवर्क के तौर पर करना है। आपको दमन एंड दीव के बारे में पता है, है ना, दमन एंड दीव के बारे में आप पढ़ते आए हैं, तो आपको केवल इतना बताना है कि दमन दीव जो है ये किससे हटकर है, दमन से, गोवा से, गुजरात से या फिर महाराष्ट्र से? चलिएगा, इसका क्वेश्चन का आंसर आप खुद करेंगे, ठीक है ना। किस नदी को नर्मदा की हेडमेड के रूप में जाना जाता है? साबरमती है, लूनी है, माही है या फिर तापी नदी है। तो किस नदी को हम नर्मदा की क्या मानते हैं? नर्मदा की हेडमेड नदी मानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कैसे बनेगा? क्वेश्चन ऐसे बनेगा, निम्नलिखित में से किस नदी को नर्मदा की हैंडमेड नदी कहा जाता है? ठीक है, तो ये कौन सी नदी है? ताप्ती नदी है भाई। ताप्ती नदी है जिसको हम नर्मदा की हैंडमेड नदी के नाम से जानते हैं। ताप्ती नदी और आपकी नर्मदा नदी, ताप्ती नदी और नर्मदा नदी, इन दोनों को आपको ध्यान रखना है, इन दोनों को आपको ध्यान रखना है। ये कैसी हैं? ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं। किसकी ओर? पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं, ध्यान रखिएगा, पश्चिम की ओर ये बहती हैं। तो ऑप्शन आपका दस का डी सही हो जाएगा। Which river is known as a handmaid, तो ये तापी नदी हो जाएगा, है ना, तापी या ताप्ती जिसको हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत सरकार का सबसे अधिक राजस्व एकत्रित करने वाला एकमात्र स्रोत क्या है भाई? है ना, ये प्रत्यक्ष कर है, सीमा कर है, घाटे की वित्त व्यवस्था है, संयुक्त उत्पादन कर है, है ना। The only source of earning the maximum revenue of the government of India is, तो ये क्या है भाई, है ना। तो ये ध्यान रखना, क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर हो जाएगा डी, यानी कि संयुक्त उत्पादन कर, है ना। संयुक्त उत्पादन कर जो है ये सबसे ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा करता है, प्रोडक्शन टैक्स जिसको हम कहते हैं। ऑप्शन नंबर इलेवन का डी सही होगा, है ना। ऑप्शन नंबर इलेवन का क्या हो जाएगा? डी यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिएगा, भारत में राष्ट्रीय आय के प्रांकलन के तैयार किए जाते हैं राष्ट्रीय आय राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा, राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद के द्वारा, राष्ट्रीय आय समिति के द्वारा, ये केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा। तो राष्ट्रीय आय जिसको हम एनएसओ कहते हैं, एनएसएसओ कहा जाता है, national statistical survey of India या ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कहते हैं, इसके द्वारा हमारे राष्ट्रीय आय के आंकड़ों को एकत्रित किया जाता है। और यही वो संस्था है जो राष्ट्रीय आय आंकड़ों के अलावा गरीबी के आंकड़ों को भी प्रस्तुत करती है, है ना। तो ये एक संस्था है जिसको आपको याद रखना होगा, जो हमारी राष्ट्रीय आय नेशनल इनकम को, है ना, नेशनल इनकम को क्या करती है, नेशनल इनकम को प्रदर्शित करती है या उनको तैयार करती है। तेरहवें ओसीआई यानी कि आईसीसी ओडीआई क्रिकेट विश्व कप का आयोजन किसके द्वारा किया जाएगा? इंग्लैंड के, दक्षिण अफ्रीका के, वेस्ट इंडीज के या भारत के? क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन का डी सही हो जाएगा, यानी कि भारत में इस बार इसका आयोजन होना है आईसीसी आपका ओडीआई क्रिकेट विश्व कप जो कि दो हज़ार तेईस में प्रस्तावित है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। और इसमें आपको ध्यान रखना है, पहली बार ऐसा हुआ है कि वेस्ट इंडीज इस फॉर्मेट से बाहर हो गई थी, है ना। वेस्ट इंडीज़ टीम इसमें भाग नहीं लेगी। बाकी की कहानी तो हम आपको बताएंगे कि कैसे कैसे चीज़ें बदली, कहाँ कहाँ पर क्या हुआ, लेकिन फ़िलहाल के लिए आप इसको याद रखिएगा। चलिए भाई, ऐतिहासिक पुस्तक दिल्ली ए नोबल के लेखक कौन है? नयन तारा सहगल है, खुशवंत सिंह है, अनीता देसाई है या फिर अहमद अली है, है ना। तो ऐतिहासिक पुस्तक दिल्ली अ नोबल के लेखक कौन है? दिल्ली अ नोबल के लेखक जो हैं ये खुशवंत सिंह हैं। कौन है? खुशवंत सिंह है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? बी सही हो जाएगा, खुशवंत सिंह, है ना। खुशवंत सिंह ने लिखी है Delhi a noble, Delhi a noble पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, किस वर्ष झारखंड को भारत का एक अलग राज्य बनाया गया था? वेरी गुड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर हो जाएगा डी, यानी कि सन 2000 में झारखंड एक अलग राज्य बना था। आपको मैं बता दूं, तीन राज्यों का उस समय अलगाव हुआ था। उत्तराखंड का, उत्तराखंड भी सेम डेट में ही बना था, झारखंड भी सेम डेट में ही बना था और आपका छत्तीसगढ़ भी सेम डेट में ही बना था, यानी कि सन 2000 में। बस आप मुझे बताइएगा उत्तराखंड 2000 में बना तो इसकी डेट क्या है, झारखंड 2000 में बना तो इसकी डेट क्या है, छत्तीसगढ़ 2000 में बना तो इसकी डेट क्या है, है ना। 1 नवंबर है, 9 नवंबर है या 15 नवंबर। मैं आपको डेट भी देता हूँ, 1 नवंबर, 9 नवंबर और 15 नवंबर। आपको बताना है इसमें 1 नवंबर किसकी है और 9 नवंबर किसकी है, 15 नवंबर किसकी है, ये भी आप कंफर्म करेंगे क्योंकि इतनी जानकारी मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण सीक्रेट सर्किट में करंट की उपस्थिति को पता लगाता है? इसको हम गैल्वेनोमीटर कहते हैं या सिस्मो सिर्फ गैनोमीटर इसको कहा जाता है, बैरोमीटर कहते हैं या मैग्नेटोमीटर इसको कहा जाता है भाई। तो ये हम बात कर रहे हैं किसकी, ये हम बात कर रहे हैं सर्किट में उप करंट की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किस उपकरण का यूज किया जाता है। इसको कहा जाता है गैल्वेनोमीटर। क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए, इसको गैल्वेनोमीटर हम कहते हैं। क्या कहते हैं? गैल्वेनोमीटर इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 16 का डी सही हो जाएगा। प्रकाश की चमक दिखाई देने की तुलना में गड़गड़ाहट की आवाज़ बहुत बाद में सुनाई देती है, यह क्या दिखाता है? ध्वनि की गति प्रकाश की गति से बहुत कम है, है ना। ध्वनि की गति प्रकाश की गति से 3 गुना है, ध्वनि की गति प्रकाश की गति से 2 गुनी है, है ना। ध्वनि की गति प्रकाश की गति के समान है, तो ध्वनि की गति प्रकाश की गति से कम होती है, इसलिए ये आपको सुनाई देती है। जैसे आपने बरसात के मौसम में अक्सर देखा होगा, बरसात के मौसम में आप अक्सर देखते हो कि बादलों की गड़गड़ाहट होती है, है ना। बादलों की क्या होती है? गड़गड़ाहट होती है। लेकिन जो बिजली इसी आपको दिखाई देती है, एक प्रकाश की एक लाइन आपको दिखाई देती है, उसके बाद आवाज़ बहुत बाद में आती है। तो इसका आप रीज़न यही जान सकते हैं कि जो साउंड्स है, साउंड वेव है, ये अपेक्षा टू लाइट काफ़ी कम होती है, तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना होता है। दूसरा एक चीज़ रीज़न ये भी हो सकता है कि जो साउंड है इसको माध्यम की आवश्यकता होती है ना, किसी ना किसी माध्यम से ये गमन करता है, जबकि जो लाइट है यानी कि प्रकाश है इसको गमन करने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। ये निर्वात में बहुत जल्दी से गमन करता है। कहाँ पर? ये निर्वात में गमन करता है। किसमें? निर्वात में या वैक्यूम में गमन करता है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा कितनी है, यानी कि मनुष्य कितने हर्ट्ज की ध्वनि को सुन सकता है? तो ये 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में, है ना, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में मनुष्य ध्वनि को आराम से सामान्य सुन सकता है, उसको कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होने वाली है, है ना, सामान्य रूप में इसको सुना जा सकता है। Question number 18, the audible range of sound for humans. आपको इंग्लिश में भी क्वेश्चन को पढ़ना है भाई, इंग्लिश में भी उसको देखिएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट होता है इंग्लिश में भी क्वेश्चंस को देखना। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी दूरी पर कार्रवाई करने वाला बाल बल है भाई? ठीक है, ये क्या है, कौन सा दूरी पर कार्रवाई करने वाला बल है? घर्षण है, तनाव है, गुरुत्वाकर्षण है या फिर खिंचाव है। Which of the following is the distance acting here? नहीं, ये एक्टिंग क्या होगा, एक्टिंग फोर्स होगा, एक्टिंग फोर्स, एक्टिंग फोर्स इसको कहा जाता है भाई। क्या कहा जाता है? एक्टिंग फोर्स इसको कहा जाता है कि जो दूरी पर कार्रवाई करे, है ना, दूरी पर कार्रवाई करने वाला कौन सा बल होता है, है ना, तो ये होता है गुरुत्वाकर्षण बल, इसको ग्रेविटेशनल फोर्स या ग्रेविटी फोर्स भी इसको कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर 19 का क्या हो जाएगा आपका, डी यहाँ पर सही हो जाएगा। क्या? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही होगा। किसी तापमान पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस बराबर होते हैं, ये कौन सा तापमान होता है जिस पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों बराबर होते हैं? At what temperature Fahrenheit and Celsius are equal?
माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस, है ना, minus forty degree Celsius, forty degree Celsius या फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट आप इसको कह सकते हैं, जिस पर ये क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। क्या होते हैं, इक्वल होते हैं या बराबर जिनको कहा जाता है, बराबर जिनको कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ट्वेंटी का बी सही हो जाएगा, माइनस फोर्टी डिग्री। ये माइनस का चिन्ह है, कभी आप इसको कंफ्यूज करें, ये माइनस का चिन्ह वहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। एस एस सी जी डी दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए आपका फौजी बैच है, जिसमें आपको कंप्लीट यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डेड मिलेगा, क्लास नोट्स मिलेंगे, डाउट सेशन की आपको सुविधा दी जाएगी, कोई समस्या है तो आपको कॉल करके जानकारी वहाँ से ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस कारक की कमी से वाष्पीकरण की दर में वृद्धि हो जाती है? परिवेश में तापमान, आर्द्रता, संबंधित तरल की मुक्त सतह का क्षेत्रफल, तरल की सतह ऊपर हवा की गति, है ना, किसकी कमी से? अगर आर्द्रता की कमी है तो उसमें वाष्पीकरण की दर अधिक हो जाएगी। ह्यूमिडिटी अगर कम है तो उसमें वाष्पीकरण की जो दर है ये अधिक हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 21 का बी आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है न्यूक्लियस प्रोटॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस के इधर किधर घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर या न्यूक्लियस में न्यूक्लियर की संख्या पर। तो किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है? किसी परमाणु में रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है? तो ये न्यूक्लियस के इधर इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करता है, है ना। किसके? ये न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करता है भाई। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही होगा। अयस्क के ताप उपचार के प्रयोग को जिसमें गलना और पकना शामिल है क्या कहते हैं? इसको क्रायोमेटलर्जी इसको कहेंगे, हाइड्रोमेटलर्जी इसको कहेंगे, या फिर इसको हम इलेक्ट्रोमेटलर्जी इसको कहा जाएगा, या फिर इसको हम पायरोमेटलर्जी कहते हैं। अयस्क के ताप उपचार के प्रयोग को जिसमें गलना और पकना शामिल है क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं पायरोमेटलर्जी इसको कहा जाता है। क्या कहते हैं? पायरो पायरोमेटलर्जी इसको कहते हैं। What is the use heat temperature ore which include smelting and cooking coal, तो इसको हम पायरोमेटलर्जी इसको कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पर सही होगा। चलिएगा नेक्स्ट है, अमलगम मिश्र धातु है जिसमें आधार धातु होती है, एल्युमिनियम होती है, पारा होती है, तांबा होती है, जिंक होती है। क्वेश्चन नंबर 24 आंसर करना इसका पता है आपको अमलगम किसे कहते हैं। जिंक का लेप लगा देने से लोहे में जंग नहीं लगता, इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे? जस्त चढ़ाना, संरक्षण कहेंगे, उदरपतन कहेंगे, अपचयन कहेंगे। इसको हम गैल्वेनाइजेशन कहते हैं या जस्ता चढ़ाना इसको कहा जाता है। जो आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोहा है वो बारिश में बाहर रहता है तो पानी लग जाने से ऑक्सीजन की प्रक्रिया हो जाने से उसमें जंग लग जाता है है ना। तो जंग लग जाने से उसमें क्या होता है भाई, उसको बचाया जाता है किससे, या तो उस पर ग्रीस लगाया जाता है या फिर उस पर जस्ता चढ़ाया जाता है, है ना, जिसको जिंक हम बोलते हैं। तो ये प्रक्रिया वहाँ पर होती है, है ना। 25 का आंसर हो जाएगा वन। गन मेटल किस मिश्र धातु से निर्मित होता है? जो गन मेटल है is made which of alloy. आपके पास तीन ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं, चार sorry, copper tin zinc, copper lead silver, copper zinc lead, copper iron nickel. Gun metal मिश्र धातु है, हाँ ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका कॉपर, टीन और जिंक, यानी कि तांबा, टीन, जस्ता इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर हो जाएगा आपका ए। निम्नलिखित में से किस एक में सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है? कांच में, ताप में, शीशे में या फिर जल में? किसमें से एक सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा है? कांच में, तांबा में, शीशे में या शीशा है या फिर जल है? सर्वोच्च विशिष्ट विशिष्ट ऊष्मा, सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान किसमें अधिक होता है? जल में, है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पर सही हो जाएगा। जल में अधिक मात्रा में विशिष्ट ऊष्मा होती है भाई। अमीनो अम्ल को अक्सर के निर्माण के रूप में जाना जाता है, चीनी, कार्बोहाइड्रेट, वसा या फिर प्रोटीन। अमीनो अम्ल जो है ये किस खंड का निर्माण करते हैं, है ना। तो ऑप्शन आपको चार यहाँ पर दिए गए हैं। Amino acid are often referred to be as a building of blocks of, तो ये प्रोटीन्स के निर्माण में सहायक होते हैं। किसके? ये प्रोटीन के निर्माण में सहायक होते हैं। निम्नलिखित में से किस रोग का टीकाकरण द्वारा नहीं रोका जा सकता? रेबीज है, बेरी बेरी है, टाइफाइड है या फिर खसरा है ना। किस रोग को टीकेकरण से हम नहीं रोक सकते? तो ये बेरी बेरी जो है इसको टीकेकरण से नहीं रोका जा सकता। रिकेट्स विकार से शरीर का कौन सा अंग संबंधित है? जो रिकेट्स बीमारी होती है किस विटामिन की कमी से होती है और इससे कौन सा अंग मनुष्य का प्रभावित होता है, ये आपको बताना है। ठीक है, चलिए और ध्यान रखेंगे, ये आपका आज का सेशन था, आपको कैसा लगा ज़रूर बताएंगे। ठीक है ना। केंद्रक के अलावा निम्न में से कोशिका के अंग में डीएनए पाया जाता है, तो कोशिका के अंग में जो डीएनए पाया जाता है ये कहाँ पर आप पाया जाता है, बताना है। केंद्रक के अलावा निम्न में से कोशिका अंग में डीएनए पाया जाता है।
है ना। कोशिका अंग के अलावा, केंद्रक के अलावा निम्न में से कोशिका में डीएनए पाया जाता है कहाँ पर? कोशिका द्रव्य में, ग्लाजिकाय में, राइबोसोम में, है ना, राइबोसोम में। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। चलिए भाई, आ, रक्त में ऑक्सीजन को कैप्चर करने का कार्य कौन करता है? जो रक्त में ऑक्सीजन को कैप्चर करता है ये लाल रक्त कणिका है, क्लोरोफिल, श्वेत कोनिका रक्त कणिका या फिर हीमोग्लोबिन, कौन करता है? तो ये आरबीसी जो होती है, है ना, आरबीसी जो होती है ये इसको रक्त में ऑक्सीजन का कैप्चर करने का कार्य करती है, जबकि हीमोग्लोबिन क्या है, एक लाल रंग का पदार्थ होता है, तरल पदार्थ होता है, जिसके कारण से हमारा ब्लड जो है वो लाल ही दिखाई देता है। मानव शरीर में प्रवेश करने वाले कीटाणुओं के खिलाफ रक्त में कौन सा घटक लड़ता है? को हम क्या कहते हैं? बिंबाणु कहते हैं, प्लेटलेट्स इसको कहा जाता है भाई, ठीक है। चलिए, नेफ्रॉन किस सूक्ष्म संरचना और कार्यात्मक इकाई है? नेफ्रॉन किसकी सूक्ष्म संरचना और कार्यात्मक इकाई है? नेफ्रॉन किसकी सूक्ष्म संरचना और कार्यात्मक इकाई है? तो ये किडनी की है ना, किडनी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। पसीना आना का प्राकृतिक तरीका क्या है भाई? शरीर से अत्यधिक लवण बाहर निकलना, पसीने की दुर्गंध के माध्यम से हानिकारक कीटों को दूर करना, शरीर से अत्यधिक जल का निकलना या शरीर के आंतरिक तापमान का कम करना, ये इसका मुख्य कारण होता है, ठीक है। तो ये था आज का आपका सेशन, आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा। कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता उसको कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। एसएससी जीडी 2023-24 के लिए आपका फौजी बैच है, जिसमें आपको क्लासेस रिकॉर्डेड मिलेगी, क्लास नोट्स मिलेंगे, डाउट सेशन मिलेंगे। कोई समस्या है तो उसके लिए आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। और मैथ्स और रीजनिंग के लिए जो क्लासेज है रात आठ बजे आपकी चलती है, यूट्यूब पर क्लासेस चलती हैं, ध्यान रखेंगे। कुछ लिंक आपको दिए गए हैं जिसके द्वारा आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। सबसे ऊपर ये SSC MAKER एप्लीकेशन का लिंक है, इसके बाद आपका इंस्टाग्राम लिंक है, फेसबुक का लिंक है, आपका ये ट्विटर का लिंक है, ये आपका टेलीग्राम चैनल है भाई, ध्यान रखेंगे। ये आपका यूट्यूब चैनल है जिसको आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन का बटन दबाना है। अगर क्लास का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचता तो इनके माध्यम से आप कनेक्ट हो जाइएगा, आपको जानकारी मिलती रहेगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। सभी बच्चे ध्यान से क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।